सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Defence Point पर। काफ़ी वीडियोस के नीचे आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछते हो कि सर जो नई वैकेंसी है आपके कोस्ट गार्ड की वो कब तक देखने को मिलेगी, इस बार जो वैकेंसी आएगी इसकी डेट ऑफ बर्थ क्राइटेरिया क्या रहने वाली है जीडी, डीबी और यांत्रिक की, और इसके साथ ही जो है इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म कब तक भरे जाएंगे और एग्ज़ाम कब तक हो सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के इन्हीं सारे डाउट्स के क्लियर करने वाला हूँ, यानी कि इन्हीं सभी चीज़ों का जो है मैं आपको इस वीडियो में जवाब देने वाला हूं। तो अगर आप लोगों का भी इनमें से कोई क्वेश्चन है तो इस वीडियो को कंटिन्यू और पूरा ज़रूर से देखिएगा। साथ ही आप लोगों को बोलना चाहूँगा कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और Indian Coast Guard Navik exam की तैयारी कर रहे हैं तो मेक श्योर कि आपने चैनल सब्सक्राइब कर लिया हो और बेल आइकन को प्रेस कर लिया हो, ताकि आप लोगों को हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बता देता हूँ कि इस बार जो वैकेंसी आने वाली है उसका इंटेक रहने वाला है आपका जीरो दो दो हज़ार बाईस बैच, यानी कि नाविक जीडी, डीबी एंड यांत्रिक का जीरो दो दो हज़ार बाईस बैच की नोटिफिकेशन इस बार आने वाली है। तो अब बात कर लेते हैं कि आपकी नाविक भर्ती का नया नोटिफिकेशन जो है वो आपको कब तक देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों इंडियन कोस्ट गार्ड ने जो है अपनी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर रिक्रूटमेंट साइकिल में पहले से बता रखा है कि उनका जो नोटिफिकेशन होता है वो कब तक आता है, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग ऑफिशियली अगर बात की जाए तो आपकी जो नई वैकेंसी है वो आपके नवंबर एंड वीक से लेकर के दिसंबर के फर्स्ट वीक तक आपको देखने को मिल सकती है, यानी कि आपकी जो वैकेंसी है वो बहुत ही जल्द आने वाली है। दस से पंद्रह दिन के अंदर जो है आपको यहाँ पर नई वैकेंसी का नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। और जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि कोस्ट गार्ड जो है अपनी सिलेक्शन प्रोसेस में लेट नहीं करती है, तो बहुत ही जल्द जो है आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। यानी कि आपको मैं अगर बताऊं तो दस दिसंबर से पहले जो है नोटिफिकेशन मिल जाना चाहिए। तो अब बात करते हैं कि जब नोटिफिकेशन आ जाएगा तो इसके फॉर्म जो है वो कब से कब तक भरे जाएंगे और एग्ज़ाम कब होगा, ठीक है। तो फॉर्म की अगर बात की जाए तो यहाँ पर जो है इन्होंने बताया है कि जब नोटिफिकेशन आ जाएगा तो उससे दस से पंद्रह दिन के बाद यानी कि जो है आपका दिसंबर में ही फॉर्म भरा जाएगा और इसका एग्ज़ाम जो है वो आपका मिड ऑफ फेब्रुअरी से लेकर के एंड ऑफ फरवरी तक हो सकता है, यानी कि फरवरी में जो है आपका इसका एग्ज़ाम हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं हम कि जो नई वैकेंसी आएगी उसमें डेट ऑफ बर्थ क्या रहेगी आपके जीडी, डीबी और यांत्रिक की। तो ये जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि डेट ऑफ बर्थ का क्या सीन रहने वाला है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि कोस्ट गार्ड की जो वैकेंसी आती है वो साल में दो बार आती है, ठीक है। और इसमें जो है नोटिफिकेशन में छः महीने इंक्रीज़ किए जाते हैं आपकी डेट में हर नोटिफिकेशन में, ठीक है। तो मैं यहाँ पर जो है लास्ट नोटिफिकेशन में जो है छः महीने ऐड करके आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पर जो है नई वैकेंसी जब आएगी तो उसका नोटिफिकेशन में जो है आपका डेट ऑफ बर्थ क्या रहेगा।
मैक्सिमम पॉइंट से जो है मैं आपको बता सकता हूं कि यहाँ पर डाटा चेंज नहीं होगा, लेकिन एक परसेंट ये भी है कि भाई चेंज हो सकता है, ठीक है। तो भाई नोटिफिकेशन जब आ जाएगा डिटेल में तो आप लोग जो है उसके ऊपर देखिएगा कि आपका क्या रहेगा, लेकिन मैं आप लोगों को फिर भी यहाँ पर बता दे रहा हूँ। तो यहाँ पर अगर बात की जाए कि जीडी और यांत्रिक की, जैसा कि आपको पहले ही बोल दूं कि जीडी और यांत्रिक इन दोनों की जो डेट ऑफ बर्थ रहती है वो आपके भाई सेम रहती है एप्लीकेशन फॉर्म को भरने के लिए। तो दोस्तों अगर आप लोगों की डेट ऑफ बर्थ जो है वो एक अगस्त दो हज़ार से लेकर के इकतीस जुलाई दो हज़ार चार, एक अगस्त दो हज़ार से लेकर के इकतीस जुलाई दो हज़ार चार को, और या फिर जो है इन दोनों डेट्स को भी अगर आपका जन्म हुआ है तो आप लोग जो है भाई इस नाविक वैकेंसी के लिए एलिजिबल होंगे जीरो दो दो हज़ार बाईस बैच के लिए, ठीक है। और साथ ही आप लोगों को ये बता दूं कि भाई इंडियन कोस्ट गार्ड में जो है आयु सीमा में छूट का भी प्रावधान है, यानी कि यहाँ पर जो है आपको एज रिलैक्सेशन भी दिया जाता है। तो ओबीसी में जो है भाई तीन साल का एज रिलैक्सेशन मिलता है और साथ ही एस सी एस टी को जो है भाई पाँच साल का एज रिलैक्सेशन दिया जाता है। लेकिन एज रिलैक्सेशन के लिए जो है आपके पास में भाई सेंट्रल का कास्ट सर्टिफिकेट होना कंपलसरी है। इसके अलावा आपको जो है यहाँ पर अगर आपके पास में सेंट्रल का कास्ट सर्टिफिकेट नहीं है तो आपको जो है एज रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा। तो अगर आप लोग ओबीसी एससी एसटी से बिलोंग करते हैं तो इस सेंट्रल के कास्ट सर्टिफिकेट को ज़रूर से बनवा लेवें। तो ये बात हो गई आपके जीडी और यांत्रिक के लिए। तो अब हम बात करते हैं कि आपके नाविक डीबी के लिए जो है क्या डीओबी रहने वाली है। तो नाविक डीबी के लिए अगर बात की जाए तो यहाँ पर जो है आपकी एक अक्टूबर दो हज़ार से लेकर के तीस सितंबर दो हज़ार चार के बीच में रहने वाली है इस बार नई वैकेंसी में डीओबी, ठीक है, यानी कि डेट ऑफ बर्थ। तो दोस्तों एक चीज़ और बता दूं कि यहाँ पर भी जो है ये डेट्स को भी इंक्लूड किया गया है, यानी कि इन डेट्स को भी अगर आपका जन्म हुआ है तो आप लोग जो है एलिजिबल माने जाओगे। और साथ ही यहाँ पर डीबी में भी जो है आयु सीमा में छूट का प्रावधान है, यानी कि यहाँ पर भी आपको एज रिलैक्सेशन मिलता है। तो ओबीसी में तीन साल का और साथ ही एस सी एस टी में जो है यहाँ पर पाँच साल का एज रिलैक्सेशन दिया जाता है। लेकिन इसके लिए सेम वही चीज़ कि आपके पास में जो है सेंट्रल का कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो दोस्तों ये बात हो गई आपके कि भाई कब तक वैकेंसी आएगी, नोटिफिकेशन कब आएगा, एग्ज़ाम कब होगा, फॉर्म कब भरे जाएंगे और साथ ही डीओबी क्या रहेगी। तो मैं आपको बता दूं कि निन्यानवे परसेंट यही डाटा रहने वाले हैं, लेकिन हो सकता है कि एक परसेंट चेंज भी हो जाए, तो जब कोई ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन आएगी तो आप लोगों को बता दिया जाएगा। अब एक चीज़ और बता दूं आप लोगों को कि भाई आप लोग जो है मुझे Unacademy के ऊपर भी फॉलो कर सकते हो कोस्ट गार्ड नाविक एग्जाम की तैयारी के लिए, क्योंकि यहाँ पर जो है मेरी फ्री लाइव स्पेशल क्लासेस चलती है आपके नाविक जीडी, डीबी और यांत्रिक एग्जाम की तैयारी के लिए। तो इसके लिए आप लोगों को सिंपली Unacademy का लर्नर ऐप इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद में आपको वहाँ पर कुछ डाटा फिल करके डिफेंस की कैटेगरी में एनडीए एयरफोर्स, कोस्ट गार्ड और नेवी को सिलेक्ट कर लेना है। और उसके बाद जो है आप लोगों को एयरफोर्स, नेवी और कोस्ट गार्ड कैटेगरी में जो है मेरा यूज़र नेम सर्च कर लेना है, या फिर जो है आप लोगों को मेरी प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दी गई है। और मेक श्योर कि आप लोग मुझे फॉलो ज़रूर से कर लें ताकि आप लोगों को जो है वहाँ पर सारे अपडेट्स मिलते रहें। और एक चीज़ बता दूं कि कमांडो 2.0 बैच शुरू किया जा रहा है एनडीए वालों के लिए, जो कि आपका डिटेल बैच कोर्स होने वाला है 2022 के स्टूडेंट्स के लिए। तो अगर आप लोग एनडीए की तैयारी कर रहे हो तो इसमें एनरोल कर सकते हो। ये बैच जो है वो 24 नवंबर से शुरू किया जाएगा। और एनडीए कैटेगरी में भाई जल्दी ही प्राइस हाइक होने वाली है, तो वक्त रहते इसमें एनरोल ज़रूर से कर लीजिएगा। अगर आप लोग इनरोल करना चाहते हो तो हमारा रेफरल कोड DPYT10 इसको यूज़ करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि अगर आप लोग ये DPYT10 code को यूज़ करते हो तो आप लोगों को इस कोर्स में जो है टेन परसेंट का ऑफ देखने को मिल जाएगा। तो इनके जुड़ी जो भी रिलेटेड लिंक्स है वो आप लोगों को इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।